डिशन दो जीके लोग लुग सिधाये डिखे थे बगेसौर बबा जब आए हुआ थे तरेत पाली में जो की नौबतपुर में तभी मौजूद थे तो क्या समन्द है जब वह तो ग्राहराग को का लिए लोग की समय घृता посто सुनते हैं आत्म मा नोके बारे में सब्सक्राइब है जैसे कि महराजी आफी कथा वाचक है, और वह भी कथावाचक है, और उनमें एक अलग कारेसेली देखा गया है, जैसा कि हम लोग देखते हैं, यह जो कि घनमान जी से परची निकलवाना, यह कहीं तक सत्थ है, और फिर क्या सोच रखते हैं उनके बारे में? समाज में आज जो भी अन्याय है, अध्याचार है, सोचने जुरूम है, पापाचार है, फ़स्टाचार है, जो भी है, उसका मुख्य कारण ये है, ये आदमी की चितना में गिराउट आईगा, जाकर का आप खुछ टेस्ट करिए, पता चलेगा, भब से क्या पुछाएगा। пफ़áया बंद équलक मुख्य कारण운 गिराउटों मुख्य कि चितना मुख्य को खुछ टे खुछत्य की चितना शीन मुख्य कंप खुछ जीना मं। इस वक्त हम मौझूद हैं अचाज गुपतेश्वर जी महराज के साथ और जो कि आप सब को बता दें और आज के समय में काफी जो कि हमारे बिहार में और हमारे देशों में घुम घुम कर कथा सुनाने का काम कर रहे हैं जैसा कि आप लोग देखते थे एक डीजीपी अपसर होने के नाते भी हमारे बिहार को इस तरह से जो की अपराद मुक्त बताने का जो की कार्ज किये हैं और खास करके आज के समय में जो की धार्मिक कार्यों में काफी रूची भी है तो हम जानने का कोशिश करेंगे कि किस तर करें जो कि अपराद मुक्त बनाने का कोसिश कर रहे तो और आज के समय में कथा वाचक के रूप में काफी परसीद भी है और हमरे बिहार ही नहीं हमारे देश के में परसीदें तो क्या कहने चाहिए ठीक है वो अपने हम अलग कम था या अनलग कम्था ने देखो समाज में तो समाज को अगर आगे बढ़ाना है, राष्ट को वरस्थ मुछ विसु गुरू बनाना है तो और समाज से अन्यायत चार सोसन जल्ब, पापा चार बटा चार मिटाना है, आपसी सद्वाव प्रेम में एक्ताभाई चारा बठाना है, तो नेतिक मुल्लों को महत्तो देना होगा, आदमी की चेतना मुतकर्स लाना होगा, अधिकांस लोग तो मुगलों और जोगों को इतना में रजोगुन का प्राबल्य होता है, तो अनन्त एक्छाएं, अनन्त वासनाएं, अनन्त कामनाएं, और रहीं से अन्यायत चार सोसन जल्ब, पापा चार बटाचार के शुरुवात होती है, चेतना में जब सत्व का उतकर्स होता है, तो आदमी के अंदर शमा, दया, करोना, सेवा, आदी दिव्यभाव जब में लेते हैं, नेतिक मुल्यों की स्थापना होती है, और इससे जरूरी है कि समाज की सामुई चेतना मुटकर्स लाने के लिए व्यक्ति की चेतना मुटकर्स लाजा और यह कम राजनीत से नहीं होगा, यह जब भी होगा, आद्यात करता हूँ, किसन करता हूँ, सिर्व करता हूँ, और पुरानों की करता हूँ, और कथा कि मादम से सनातन के संदेश को जनता तक पहुंचाने की कोशिश करता हूँ, ताकि आम आदमी की चेतना मुटकर्स आए, आपस में प्रियम सथ भाविक्ता भाय चारा बड़े, आदमी इस दिन हो जाएगा समाज में बहुत बड़ी क्रांती हो जाएगी इस समाज में एक आध्यात्मिक क्रांती की जरूरत है और उसी क्रांती का एकने सपाही बस जैसे कि महराज आप बोले हैं कि हम सभी लोग एक आत्मा समान है तो कहने कर तक हम लोग सुनते हैं आत्मा और परमात्मा के बारे में तो कुछ आत्मा और परमात्मा के बीच के जो रहस है कुछ जानने के हम पूसिस करें ये सब बड़े गहरी बाते हैं आत्मा तो हम सब हुम हैं लेकिन हम अपने को सरी grounding है इसलिए फिर्व में अहंता है और समझे अपने चरह से संलता है स्म добрost अब इस आत्मा से पर्मात्वात्यक यत्रा कैसे की जाए आपका संक्यत ही पूझने का है तो इसके कई रबताया बेदोंने कर्मार्ग judgments बताया इसके बास में भक्ति मार्ग सो करना भी बहुत परिकन है सबसेषर दाफ़ा है बक्ति मार में seniors के सखिंण आर्डजिव साथ अगर उनका करें उनकी करें उनकी लीलाओं का सुमरण करें तका ऊसे हुँं तो दीरे दीरे चीत सुधा से सबस्वाहिती जाती है उनकी प्रस्णालिटी में निखाराता जाता है तो मुगन से रजोगन, रजोगन से फिर सत्व में जाकर कि प्रतिश्चित हो जाता है और वहाँ प्रतिश्चित हो गया तो समझो कि समागन करांती हो गए बस जैसा कि हम आपको देखे थे बगेसवर बबाबा जब आये हुए थे तरेत पाली में जो कि नौबत पुर में तो आप मिले अच्छा लगा जैसे कि महराजी आभी कथा वाचक है और वह भी कथा वाचक है और उनमें एक अलग कारेसेली देखा गया है जैसे कि हम लोग देखते हैं यह जो कि यह भनमान जी से परची निकलवाना एक कहीं तक सत्थ है या फिर क्या सोच रखते हैं उनके बारे में को लीट में अजिता हैं निमनें को थै इसके बहुंत एक फिर जाके सुछces हुआ, जैसे कुछ लेगारए उसका गन मुझे दे वह भरची सब्सक्तीं यह मतलब हैं, मतलब है उनके पशनका निरामया सर्ववध्त राणी पश्यन्तु गयाुघ द्फन माकची दुखाग भवेद सबका कल्यान हो हर ब्रम्हा की सिस्टिमें जो चुरा सिलाक जीव के वलमन से हमें सबका कल्यान हो, सबका मंगल हो सबत रहता हो, सब्वाउना हो भाई चारा हो और सब आनंद में जियें और उस परम आनंद को इसी जिवन में प्राप्त करें, यही जिवन तामती में लक्षा है सबको मेरा बहुत बहुत आश्रवाद प्यार सबका बहुत बहुत दने बाद महालाजी इतना हमें समिदें जिकारा के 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 जिका सजादों कलम सबसा मेरे औरुखे मुठाए हैं सजादों कलम सबसा मेरे औरुखे मुठाए हैं मेरे गुरू दे बखाए हैं ये ते बुरू दे बुराए हैं मेरे गुरू दे बुरू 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 द